नमस्कार दोस्तों, मैं फार्मासिस्ट Pranjali Satpute मेरे इस चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Zerodol-Ptablet के बारे में, जो paracetamol तथा aceclofenac इन दो ड्रग के कॉम्बिनेशन के साथ बनाई गई दवा है, जिसमें paracetamol ये एक एंटीबायोटिक ड्रग है, यानी कि ये बुखार को कम करने का काम करता है, और जो aceclofenac है वो एक N S A I D यानी कि एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग है, जो दर्द को कम करने का काम करता है, इन्फ्लामेशन को कम करने का काम करता है। सो, आगे हम इस वीडियो में यही देखेंगे कि इस दवा को कब, कैसे और कितनी मात्रा में ले सकते हैं, यानी कि इसके यूजेस क्या है, डोज क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, इनके बारे में बात करेंगे। और वीडियो के अंत में हम ये देखेंगे कि जो Zerodol-Ptablet है इसमें और Zerodol-SP इन दो टैबलेट में क्या अंतर है। सो, वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको मेडिसिन एंड हेल्थ रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। दोस्तों, कंपोजिशन की बात की जाए तो Zerodol-Ptablet में aceclofenac एक सौ मिलीग्राम की मात्रा में मौजूद है और paracetamol तीन सौ पच्चीस मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में मौजूद है। उपयोग की बात की जाए तो आप इस दवा को तब ले सकते हैं जब आपको बुखार भी हो और साथ में बॉडी एक यानी कि आपके पूरे शरीर में दर्द हो, फिर चाहे वो आपके आ, कमर का दर्द हो, पीठ दर्द हो, दांतों का दर्द हो, शरीर में कहीं पर भी दर्द हो, सर दर्द हो, घुटनों का दर्द हो, पैरों में दर्द हो, तो ऐसे टाइम पे आप इस दवा को ले सकते हैं। ये दवा ऐसे टाइम पे काफ़ी अच्छा रिजल्ट देती है, काफ़ी अच्छा वर्क करती है। दोस्तों, नॉर्मल डोज की बात की जाए तो एडल्ट पर्सन में ये दिन में दो बार सुबह शाम खाना खाने के बाद दी जाती है। ध्यान रहे दोस्तों, इस दवा को हमेशा खाना खाने के बाद ही लेना चाहिए। साइड इफेक्ट की बात की जाए तो इसे लेने के कारण एलर्जिक रिएक्शन लाइक त्वचा पर खुजली आना, रैशेस होना, साथ ही पेट में दर्द, डायरिया यानी कि दस्त लगना, नोजिया, वोमिटिंग, ये कुछ साइड इफेक्ट नज़र आते हैं। अगर आपको इनमें से या फिर कोई और साइड इफेक्ट नज़र आते हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, डॉक्टर की सलाह लें। ध्यान रहे दोस्तों, pregnant ladies, breast feeding woman sorry breast feeding mothers और जिन लोगों की किडनी या लीवर से रिलेटेड कोई समस्या है जिन लोगों को, वे इस दवा का सेवन करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, डॉक्टर की सलाह पर ही इस दवा का सेवन करें। दोस्तों, अब बात करते हैं ज़ीरोडोल पी और Zerodol-SP इन दो टैबलेट में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों, ये जो ज़ीरोडोल पी में जो होता है उसमें aceclofenac और paracetamol ये दो ही कंपोजिशन होते हैं जो बुखार और दर्द को कम कर देती है। लेकिन Zerodol-SP में aceclofenac एक सौ मिलीग्राम, paracetamol तीन सौ पचास मिलीग्राम एंड और एक ड्रग होता है जो एक एंजाइम होता है उसका नाम है serratiopeptidase, जो कि पंद्रह मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में इसमें अवेलेबल होता है। दोस्तों, serratiopeptidase ये एक प्रकार का एंजाइम है जो कि इन्फ्लामेशन की जगह पर एबनॉर्मल प्रोटीन फॉर्म जो होते हैं उनको ब्रेकडाउन में हेल्प करता है और ये जो एंजाइम है वो खास करके वाउंड हीलिंग में हेल्प करता है। इन शॉर्ट में ये हीलिंग को प्रमोट करता है। सो दोस्तों, ये जो Zerodol-SP है वो वाउंड हीलिंग यानी कि जख्म को भरने में काफ़ी मदद करता है। साथ ही इसको डॉक्टर ज़्यादातर तब प्रिस्क्राइब प्रिस्क्राइब करते हैं जब किसी पेशेंट की पोस्ट सर्जिकल पेन हो रहा हो या फिर सर्जरी यानी कि सर्जरी के बाद जो दर्द होता है और इन्फ्लामेशन होती है उसे कम करने के लिए डॉक्टर द्वारा ये पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है। दोस्तों बाकी इन दोनों में कोई अंतर नहीं है, बस Zerodol-SP में serratiopeptidase ए एंजाइम एक्स्ट्रा में ऐड किया गया है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ वीडियो की जानकारी हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही medicine and health related videos के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।